नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज फिर से मैं लेकर आई हूँ करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चन। जैसे कि मैंने पिछला वीडियो आपको जो दिया था करंट अफेयर का, जिसमें कि बहुत ही सेलेक्टेड क्वेश्चंस थे, दस बारह क्वेश्चंस थे, लेकिन जो भी थे फैक्ट थे, जिसके आने की एग्जाम में संभावना अधिक होती है। अगेन मैं फिर से लेकर आई हूँ कुछ ऐसे ही क्वेश्चन रिसेंट जो आपका करंट अफेयर रहा है वो, और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मुझे एग्जाम की दृष्टि से लगते कि इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से देख लेते हैं। चैनल पर अगर आप भी फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए अभी सबसे नया करंट अफेयर यही है कि विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप छठी बार जीतने वाली महिला मुक्केबाज कौन है। बहुत ही फेमस नेम है, तो ये मैरी कॉम हम सभी इंडियंस जानते हैं, इस पर फिल्म भी बन चुकी है जिसमें प्रियंका चोपड़ा जी ने अभिनय किया था। तो मैरी कॉम जी जो हैं उन्होंने ही छठवीं बार भी विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जीती है, ओके। तो अभी ये रिसेंट आई थिंक कल की ही बात है। नेक्स्ट है फिर आपका, भारत ने हाल ही में किस लिए विश्व बैंक के साथ 200 मिलियन डॉलर के ऋण पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? भारत ने लोन लिया है वर्ल्ड बैंक से, ठीक है, 200 मिलियन डॉलर का। किस लिए लिया है? राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए, राष्ट्रीय पोषण अभियान के लिए, ताकि इंडिया में जो पोषण की कमी है, लोग कुपोषण है, वो उसको दूर किया जा सके, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। हाल ही में किस बैंक को आरटीआई, सीवीसी तथा राज्य विधानसभा के दायरे में लाया गया है? ठीक है, कौन से बैंक को अभी जो अभी इस दिन दायरे में नहीं आता था और अब आ गया है, तो वो है जम्मू एंड कश्मीर बैंक। ठीक है, आपको पता ही कि जम्मू एंड कश्मीर का सब कुछ अब अलग से चलता है, तो अभी हाल में इस बैंक को भी इसके अंतर्गत लाया गया है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आपका आ जाता है, संयुक्त राष्ट्र से विश्व के पहले पूर्ण जैविक राज्य का पुरस्कार किस राज्य ने प्राप्त किया है? देखिए संयुक्त राष्ट्र ने पुरस्कार दिया है किस चीज़ का? पहले पूर्ण जैविक राज्य का दर्जा मिला है किस राज्य को? सिक्किम को मिला है, ठीक है। पहला ऐसा राज्य है जो पूर्ण रूप से जैविक है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कहीं ना कहीं इन्वायरमेंटल स्टडीज़ के दृष्टि से। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अगर सारे क्वेश्चंस पसंद आ गए तो। भारतीय अंतर-, अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल 2018 का आयोजन किस शहर में किया जा रहा है? अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल, देखिए इस तरह के क्वेश्चन आते हैं और जो एग्ज़ाम हुआ था अड़सठ हज़ार पाँच सौ भर्ती, उसमें बहुत सारे इस टाइप से क्वेश्चन आए थे। आगे मैं आपको बताऊंगी और भी कुछ इस टाइप के क्वेश्चन जो रिपीट हो चुके हैं। मैं वही क्वेश्चन नहीं दूंगी बट वैसा ही क्वेश्चन दूंगी आपको जिसके आने के चांसेस, क्योंकि वही सेम क्वेश्चन नहीं आएगा। देयर इज़ नो डाउट कि मई में जो एग्ज़ाम हुआ है वही पेपर आपको उठा के नहीं देने वाले हैं, ठीक है।
तो भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल 2018 का आयोजन गोवा में किया जाएगा। कहाँ पे? गोवा के पणजी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका, किस राज्य ने दुग्ध क्षेत्र के किसानों के लिए गौ समृद्धि प्लस स्कीम लॉन्च की? ये इंपॉर्टेंट है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि स्कीम से, योजना से के अंतर्गत किया जा रहा है। तो दुग्ध क्षेत्र में किसानों के लिए किया है ये। गौ, गौ नाम से ही समझ आता है कि मिल्क फील्ड का ही के लिए ही है, ठीक है, मिल्क प्रोडक्शन के लिए। तो गौ समृद्धि, समृद्धि प्लस स्कीम लॉन्च की है केरल ने। केरल वैसे भी सबसे साक्षर राज्य है। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ था, ये क्वेश्चन एग्जाम में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में आया था इंदिरा गांधी पुरस्कार के बारे में, और उसमें 2017 का पूछा था। अब क्या है, अब 2018 आ गया, तो 2017 में किसको मिला था? ये मनमोहन सिंह जी को मिला था। और अब ये किसको मिला है? 2018 में किसे प्रदान किया गया है? तो ये प्रदान किया गया है सी एस ई, जिसका मतलब है central for science and environment, या हिंदी में विज्ञान व पर्यावरण केंद्र, ठीक है। तो विज्ञान व पर्यावरण केंद्र को ये पुरस्कार प्रदान किया गया है इस साल 2018 में। वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ऑस्कर अवार्ड 2018 किस फिल्म को दिया गया? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि फिल्मों से भी क्वेश्चन आते हैं, पिछली बार भी आए थे, ऑब्वियसली इस बार भी आएंगे। फिल्म फेयर अवार्ड्स आए थे, उसके लिए अलग से वीडियो बना के मैंने अपलोड किया, ज़रूर उसको देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने वाला है उसमें से, ठीक है। प्लेलिस्ट आप चेक कर लीजिएगा एक बार, आपको बहुत सारे ऐसे वीडियोस मिल जाएंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत यूजफुल, क्योंकि मैं भी मैं तैयारी करा रही हूँ पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो आपका हो जाता है ये द शेप ऑफ वाटर, इसे ही ऑस्कर अवार्ड 2018 मिला है, the shape of water. Next आपका है, हाल ही में किस स्थान का नाम अटल नगर रखा गया है? तो ये रखा गया है रायपुर का। रायपुर कहाँ है? ये है छत्तीसगढ़ में, ठीक है। छत्तीसगढ़ के रायपुर को का नाम अब बदल के अटल नगर रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैन बुकर पुरस्कार 2018 किसे दिया गया है? आपको पता है ये भी बहुत ही सम्मानित पुरस्कार होता है। ये किसे दिया गया? ये एना बर्न्स को दिया गया है। किस लिए? उनके उपन्यास मिल्क मैन के लिए, ठीक है। मिल्क मैन उनका उपन्यास है, एना बर्न्स उनकी लेखिका है जिन्हें ये पुरस्कार दिया गया है 2018 में। याद रखना है, दो तीन क्वेश्चन इसी से बन सकते हैं, ठीक है, कि पहली मिल्क मैन की लेखिका कौन है? एना बर्न्स। एना बर्न्स को किस बुक के लिए पुरस्कार, मैन बुकर पुरस्कार मिला? तो मिल्क मैन। और किसे मैन बुकर पुरस्कार 2018 मिला? तो वो एना बर्न्स। तो ये आपके तीन क्वेश्चन बन रहे हैं यहाँ पे एक क्वेश्चन से। नेक्स्ट है आपका, किस एयरपोर्ट का नाम, नया नाम महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट रखा गया? हाल की ही बात है, अभी रिसेंट की बात है। तो कौन से एयरपोर्ट का रखा गया? गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम अब बदल के महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट रखा गया है।
चलिए आगे, बहुत ही ज़्यादा मैं पॉइंट्स नहीं लाई हूँ, जितनी लाई हूँ उतने सफिशिएंट है आपके लिए। और फिर आपको पता है जैसे ही जितनी भी रिसेंट अपडेट्स मिलेंगी तो वो मैं फिर से अपलोड कर दूँगी, क्योंकि आपको मैं सिलेबस के अकॉर्डिंग इस समय साइंस पढ़ा रही हूँ, इंग्लिश भी तो पढ़ा रही हूँ, तो इसलिए करंट अफेयर जितना मैं दे पा रही हूँ वो मैं दे रही हूँ, और जितनी लेकिन दे रही हूँ ना उतने इंपॉर्टेंट ही हैं, इधर उधर के दे ही नहीं रही हूँ कि बस वीडियो डालने से क्या मतलब, लिखना पड़ता है, टाइप करना पड़ता है, तो काफ़ी टाइम उसमें लगता है। तो मैं बस वही आपको कंटेंट दे रही हूँ जो वाकई में आपके एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ना कि मेरे लिए कि बस डाल दो व्यूज़ मिल जाए ऑल। सो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं। बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे को किस नाम से जाना जाता है? बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे को अब अटल पथ के नाम से जाना जाता है, अटल पथ, ठीक है। अगला है द्रोणाचार्य पुरस्कार 2018 किसे प्रदान किया गया है? ठीक है, तो ये ट्रेनर्स को प्रदान किया जाता है, जो लोग ट्रेनिंग देते हैं, द्रोणाचार्य इसीलिए उसका नाम है। तो ये 2018 में जिन्हें जिन्हें प्रदान किया गया है वहाँ उनकी लिस्ट है यहाँ पे मेरे पास, आप एक बार देख लें ताकि अगर ऑप्शंस में आते हैं नाम तो आपको याद रहे। तो ये सूबेदार चेनंदा अचैया कुट्टप्पा को दिया गया है मुक्केबाजी के लिए, विजय शर्मा भारोत्तोलन, ए श्रीनिवास राव टेबल टेनिस के लिए, सुखदेव सिंह पन्नू को एथलेटिक्स के लिए दिया गया है ये, क्लैरेंस लोबो को ये हॉकी के लिए दिया गया है, Tarak Sinha for cricket and Jeevan Kumar Sharma for judo. तो इतने लोगों को पुरस्कार इस बार द्रोणाचार्य पुरस्कार 2018 प्रदान किया गया। एक बार आप नाम देख लेंगे अच्छे से तो क्या है कि आपको ध्यान रहेगा, एटलीस्ट इस बार तो ऑप्शनल होना है, ओएमआर पे होना है, तो ऑप्शंस आपके सामने आएंगे तुरंत। अगर आपने वो चीज़ देखी है तो आपके दिमाग में पहला जो आपका गेस जाएगा वो उसी पे जाएगा। तो बस इतने ही क्वेश्चन थे फिलहाल। I just hope कि इतने आपने याद कर लिए होंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, थोड़े थोड़े से ही पर याद करते चलिए। और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि मेरे सारे वीडियोस आपको मिलते रहें। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा। आपको लगता है कि इसमें कुछ भी एक दो पॉइंट भी यूज़फुल हैं एग्ज़ाम की दृष्टि से तो उसको शेयर ज़रूर करिए ताकि ये किसी और के भी काम आ सके। एंड अगर सब्सक्राइब करिएगा तो बेल नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन कर दीजिएगा। So keep studying, all the best for your exams, thank you.